नमो आयरियाणं नमो उवज्जायाणं नमो लोये सब साहुड़म। अनंत अनंत परम सिद्ध भगवंतों की आचार्य भगवान गुरुवर विशुद्ध सागर जी मुनिराज की। यहाँ हम सभी अपने जीवन में सुख की अभिवृद्धि के लिए नीति के विषयों का श्रवण कर रहे हैं। नीति एक ऐसा विषय है जो आपको अपूर्ण से पूर्ण की ओर ले जाता है, जो अधूरेपन को पूरा कर देता है, वो नीति है। वो नीति है। आज की नीति कह रही है कि अगर आप सफल नहीं हो पा रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप में गलतियाँ हैं, या तो मार्ग सही नहीं है या फिर निर्णय सही नहीं है। कुछ ना कुछ तो है जो चूक रहा है। आप किसी भी क्षेत्र में हो, व्यापार करते हो, साधना करते हो अथवा पढ़ाई करते हो और सफल नहीं हो रहे तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अपूर्ण है, शेष है। इसलिए कहते हैं कि गलतियाँ एहसास हैं आपकी अपूर्णता का। गलतियाँ एहसास हैं आपकी अपूर्णता का और सफलता एहसास है आपके समर्पण का। जो आपने समर्पण किया है अपने कार्य के प्रति, जो आपका समर्पण है ना अपने कार्य के प्रति, वो सफलता है। और जो आपकी गलतियाँ हैं, अपूर्णता है, वो गलतियाँ हैं जो आपने कार्य को पूरा नहीं किया। जो मैंने थोड़ी देर पहले कहा था आप लोगों से कि जो डेडिकेशन है आपका, समर्पण है कार्य के प्रति कितना है, जितना डेडिकेशन है उतनी सफलता मिलेगी, जितना आपका समर्पण है उतनी बड़ी सफलता मिलेगी। आपका डेडिकेशन नहीं है, आप अभी अपूर्ण हो, इसलिए विजय भी जीत भी अपूर्ण ही मिली है। ना हो तो खोजिए। अगर आपको कहीं जल्दी जाना हो तो रोटी भी गोल नहीं मिलती, पूड़ियां भी कच्ची रह जाती हैं। जल्दी जल्दी जाना हो, कभी देखा कि नहीं ऐसा? आप दुकान मंगल कर रहे हो और जल्दी जल्दी में कोई ग्राहक आया है तो आप आनंद पानंद में जो उसको थोड़ी बहुत है वो दे करके भेज देते हो। यद्यपि उसको बहुत सारा सामान चाहिए था, लेकिन तुम्हारे पास समय नहीं था, तुम्हारा उसके प्रति डेडिकेशन नहीं था।
कई कई बच्चों को पेपर देते हुए मैंने देखा, उसमें हम भी थे। पेपर देते देते मिलाते हैं, कितने का कर लिया? पेपर देते देते मिलाते हैं, कितने मार्क्स कर लिया? बोले, पचास का हो गया, चलो फ्री हो हो जाएँगे पास। पचास नंबर का हो गया, पास हो जाएँगे। तो जितने का डेडिकेशन उतनी नंबर आएँगे ना। और आप ध्यान रखना, सफलता जो है वो आपके समर्पण के परसेंटेज पर है। 90 मार्क्स का पेपर करके आए हो 70 के आसपास मिलेंगे। क्योंकि 70 का बनता है 70 नंबर का बनता है 20 नंबर का जुगाड़ टुगाड़ करके लगाया है। तो आपका जो समर्पण है, वो आपकी सफलता का चिन्ह है। डेडिकेशन। अच्छा वो डेडिकेशन कैसे आएगा आपके अंदर वो? सफलता का डेडिकेशन। वो डेडिकेशन ऐसे आएगा कि आपको सिर्फ़ अपना लक्ष्य दिखना चाहिए। सिर्फ़ और सिर्फ़ लक्ष्य दिखना चाहिए कि मेरा लक्ष्य क्या है। जब अपन पद्म पुराण पढ़ते हैं तो रावण ने किसी को भी मारा नहीं। ए, राम ने किसी को भी मारा नहीं। जिस जिससे युद्ध किया उसको बंदी बनाया। कृष्ण ने भी जब युद्ध किया, ये जैन आगम से कह रहा हूँ मैं, जब कृष्ण ने भी युद्ध किया तो उसने किसी को मारा नहीं, बंदी बनाया। और जब मुख्य राजा से युद्ध हुआ तो उससे कहा कि मेरी अधीनता स्वीकार लो। कृष्ण ने कहा, और राम ने कहा कि मेरी सीता वापस दे दो, मैं सीता के साथ वन में रह के फल खा लूँगा, मुझे तेरी लंका से कुछ लेना देना नहीं है। जब रावण नहीं माना, तब कहीं जाकर के नारायण ने प्रति नारायण का वध किया। देखो आप, लक्ष्य क्या था उनका? सीता को लाना। इसमें रावण के वध की कोई बात ही नहीं है। लेकिन अपने लक्ष्य पर जिनका अक्ष था, उन्होंने बाकी किसी को कुछ चोट नहीं दी, बाकी सबकी रक्षा करी। ज्ञानी पुरुष यही करते हैं, समर्पण पर ध्यान देते हैं, सफलता अपने आप मिलेगी। एक माँ पनिहारिन पानी भरती है, एक मटका, दो मटका, तीन मटके सिर पे रखी है। अभी बिहार में हम लोगों ने देखा, उसके दो मटके सीधे थे, ऊपर का तिरछा था, लेकिन एक बूंद पानी नहीं गिरा। दोनों हाथ छोड़ करके चल रही थी, एक यहाँ गगरी और पकड़ी थी वो, लेकिन एक बूंद पानी नहीं गिरा, क्योंकि उसका उतना गहरा समर्पण चलने में था कि एक कदम भी ऐसा नहीं चला उसने कि पानी छलक जाए।
जब पानी भरने के लिए समर्पण चाहिए तो जीवन को ऊंचाई तक ले जाने के लिए कितना गहरा समर्पण चाहिए, विचार करना। आप अपूर्ण हो जाएँगे तो गलतियाँ समाप्त हो जाएँगी, आप पूर्ण हो जाएँगे तो अपूर्ण रह जाएँगे तो गलतियाँ चलती रहेंगी, और आप पूर्ण हो जाएँगे तो गलतियाँ समाप्त हो जाएँगी। या तो गलतियाँ समाप्त कर ले या पूर्ण हो जाए। ऐसा कहते हैं कि राइटिंग जो एक्सपर्ट होते हैं वो आपकी राइटिंग से पहचान लेते हैं कि आपका फ्यूचर क्या है। क्यों? जैसे किसी व्यक्ति ने साइन किया, अब उसका साइन करते करते नीचे जा रहा है, यूँ चालू किया और नीचे जा रहा है, मतलब ये तरक्की नहीं करेगा। यूँ चालू किया और सीधा जा रहा है, मतलब सामान्य जीवन रहेगा, और यूँ चालू किया और ऊपर जा रहा है तो ऊंचाइयाँ प्राप्त करेगा। या तो राइटिंग बदलो, या तो साइन को सुधारो, या जीवन सुधारो, कुछ तो करो। या तो आप गलतियाँ बंद करो तो आप पूर्ण हो जाओगे, या पूर्ण हो जाओ तो गलतियाँ बंद हो जाएँगी। और कह रहे हैं आप पूर्ण हो जाएँगे तो गलतियाँ समाप्त हो जाएँगी, और आप समर्पण कर देंगे तो सफल हो जाएँगे। अगर सफल होना है समर्पण तो चाहिए, समर्पण तो चाहिए। आप देखो, चंद्रगुप्त मौर्य ने समर्पण दिया, चंद्रगुप्त मौर्य ने समर्पण दिया तो आज भी नाम है। हनुमान ने समर्पण दिया राम के लिए तो आज भी नाम है। और देखो, जिस जिसने जितना गहरा समर्पण दिया है उसका उतना नाम है। आचार्य भगवान विद्यासागर जी महाराज ने अपने गुरु के लिए समर्पण दिया तो आज नाम है। समर्पण से बड़ी कोई शक्ति नहीं होती, समर्पण से बड़ी कोई शक्ति नहीं होती। आप अपनी पढ़ाई के लिए समर्पण दो ना। आप क्या होता है, जो लोग सफल नहीं होते ना या कम सफल होते वो बहाने ढूंढते हैं, लेकिन जिसको जीत की आदत है वो बहाने नहीं ढूंढता, वो गलतियाँ ढूंढता है। एक बच्चे ने कहा, पिताजी रिजल्ट आ गया। बोले क्या रिजल्ट आया है? बोले मेरे थर्टी थ्री परसेंट आए हैं, एक सब्जेक्ट में फेल हूँ, एक सब्जेक्ट में फेल हूँ, थर्टी थ्री परसेंट आए हैं। बोले बेटा गलत बात है। बोले पिताजी आप एक बात बताओ, हमारी क्लास में डॉक्टर का लड़का पढ़ता है वो भी फेल हुआ है, इंजीनियर का लड़का पढ़ा है वो भी फेल हुआ है, तो अब आप सोचो आप तो बीकॉम वाले व्यापारी हो तो आपका लड़का फेल हो गया, इसमें क्या बात है। वो फेल हुए बच्चे ने बहाना ढूंढा है, लेकिन आगे सफल होना चाहता तो वो अपनी गलतियाँ देखता कि मेरी गलतियाँ कहाँ हुई हैं। आप अगर सफलतम होना चाहते हो तो बहाने नहीं, गलतियाँ ढूंढो। बड़ी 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 सफलता मिलेगी। अगर आप पूर्ण हो तो गलतियाँ नहीं हैं और गलतियाँ चल रही हैं, इसका मतलब पूर्ण नहीं हो। समर्पित हो यानी सफल हो। अब बोले चूक कहाँ हो रही है? ढूंढो ढूंढो। डॉक्टर साहब ढूंढो, चूक कहाँ हो रही है? चूक कहाँ, भूल कहाँ हो रही है? भूल कहीं ना कहीं इस भाव की, नहीं तो किसी और भाव की चल रही है। भूल इस भाव की, नहीं तो किसी और भाव की चल रही, भूल तो चल रही है। और वही सामने आ रही है। गाड़ी में डीजल भराया नहीं, पेट्रोल भराया नहीं, और इनको लंबा रास्ता तय करना है। हवा से गाड़ी नहीं चलती भैया, हवा से सिर्फ़ साँसें चलती हैं। इसलिए अपने जीवन में इस नीति को उतार के रखना, या तो गलतियाँ बंद कर दो तो पूर्ण हो जाओगे, या सर्वस्व समर्पित कर दो तो सफल हो जाओगे। आप अपनी बुद्धि से चलोगे, सफलता आपकी बुद्धि जितनी मिलेगी। जितने बड़े व्यक्ति की सलाह लेके चलोगे, उतनी बड़ी सफलता मिलेगी। मेहनत तो आपको ही करना है, लेकिन सलाह उतनी बड़ी हो ना, दुर्योधन के पास बहुत बड़ी सेना थी, लेकिन सफल क्यों नहीं हो पाया? सेना थी, बुद्धि छोटे लोगों की थी। अर्जुन के पास उतनी बड़ी सेना नहीं थी, लेकिन बुद्धिमान था, कृष्ण था, इसलिए सफल हुआ। राम के पास साहस था, इसलिए सफल हुए। अगर सफल होना है, समर्पण और पूर्णता की बहुत आवश्यकता है। शेष अपन आगे विचार करेंगे। समर्पण से सफलता मिलती है और गलतियाँ ना करने से पूर्णता मिलती है। इस बात को जीवन में उतारना, आज की नीति भूलना नहीं। सफल होना है तो क्या चाहिए? सर्वस्व समर्पण चाहिए। पूर्ण होना है तो क्या चाहिए? गलतियों का लेश मात्र भी स्थान नहीं हो, तब जाकर के आप ऊँची सफलता को प्राप्त करेंगे। शेष आगे विचार करेंगे। भगवान महावीर स्वामी की।